पाकिस्तान क्रिकेट टीम के पूर्फ कप्तान शोयब मलिक इन दिनों करीब इन प्रीमियर लीग में शिर्कत कर रहे हैं। इस सिरीज में शोयब गुयाना मेजॉन वारियर्स की कप्तानी कर रहे हैं। 12 अगस्त को बाबडोस ट्राइडेंट्स के खिलाफ खेलते हुए शोयब ने ऐसा कारनामा कर दिया जो अभी तक T20 में दुनिया के केवल तीन बल्लेवाज ही कर पाये थे। इस मैच में शोयब ने बेशक 30 गेन पर 38 रनों की पारी खेली लेकिन वो T20 क्रिकेट में 8,000 रन पूरा करने वाले दुनिया के चौथे बल्लेवाज बन गए हैं। शोयब मलिक से पहले ये कारनामा करने वाले क्रिस गेल, ब्रैंडन मेकलम और कीरन पोलाड ही हैं। तो वही T20 में 10,000 से जादा रन बनाने वाले क्रिस गेल इस सूची में नमबर वन पर हैं। तो वही दूसरे नमबर पर ब्रैंडन मेकलम के खाते में 9,188 रन हैं। जबकि कीरन पोलाड 8,225 रनों के साथ तीसरे नमबर पर हैं। शोईब मलिक के खाते में अब 8,034 रन हो चुके हैं। तो वही इस लिस्ट में नमबर 5 पर भारत के सुरेश रहना हैं। जिनके खाते में 7,929 रन हैं। और छठे नमबर पर 7,744 रनों के साथ विराट कोली हैं। आपको बता दे कि भारत्य टीम के खिलाडी बाकी देशों की T20 लीग में हिस्सा नहीं लेते हैं। इस वज़े से भारत्य खिलाडीयों के बाकी देशों के क्रिकेटरों के मुकाबले T20 में रन कम होते हैं।